हेलो दोस्तों, आज की वीडियो में आप लोग जानेंगे कि आप लोगों के बैंक अकाउंट में आपका आधार कार्ड लिंक है या फिर आपका आधार कार्ड लिंक नहीं है। दोस्तों कभी-कभी ऐसा होता है कि हम लोगों को पता नहीं होता है तो हम लोगों को बैंकों के काफ़ी चक्कर काटने पड़ते हैं, ऐसे में काफ़ी परेशानी हो जाती है। लेकिन दोस्तों, आज की वीडियो में आप लोग एक ऐसा तरीका सीखेंगे जिससे आप लोग सिर्फ दो मिनट में अपने मोबाइल फ़ोन से घर बैठे पता कर सकते हैं कि आप लोगों के बैंक अकाउंट में आपका आधार कार्ड लिंक है या फिर नहीं है, और अगर लिंक हुआ है तो कौन सी तारीख को लिंक किया गया है। और दोस्तों, इसमें शर्त यह है कि आप लोगों का मोबाइल नंबर आप लोगों के आधार कार्ड से लिंक होना चाहिए, तभी आप लोग घर बैठे अपने मोबाइल से पता कर सकते हैं। और अगर दोस्तों आप लोग इस चैनल पर पहली बार वीडियो देख रहे हो तो आप लोग इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकॉन को प्रेस कर लें। इससे होगा ये कि मैं जब भी ऐसी ही जानकारी वाली वीडियो इस चैनल पर अपलोड करूंगा तो आप लोगों को उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाएगी। और दोस्तों, आप लोगों को कमेंट करके बताना है कि आप लोग ये वीडियो कौन से राज्य से देख रहे हैं। तो चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले आप लोगों को अपने लैपटॉप के या फिर मोबाइल के किसी भी ब्राउज़र को ओपन कर लेना है और ओपन करने के बाद आप लोगों को वहां पर सर्च करना है U I D A I dot gov dot in. जैसे ही आप लोग इसे सर्च करेंगे तो आप लोगों के सामने इस प्रकार का पेज ओपन हो जाएगा। और दोस्तों, इस पेज का लिंक मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा, आप लोग चाहो तो वहां से भी इसे डायरेक्ट ओपन कर सकते हैं। उसके बाद आप लोग थोड़ा नीचे आएंगे। नीचे आने के बाद आप लोगों को एक ऑप्शन दिखेगा आधार सर्विस, आप लोगों को यहीं पर एक बार क्लिक कर देना है। जैसे ही आप लोग यहाँ पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप लोगों के सामने दूसरा पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आप लोगों को थोड़ा नीचे स्क्रॉल करना है। स्क्रॉल करने के बाद आप लोगों को एक ऑप्शन दिखेगा Aadhar linking status, यहीं पर आप लोगों को क्लिक कर देना है। जैसे ही आप लोग यहाँ पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर थोड़ा नीचे आएंगे। नीचे आने के बाद आप लोगों को दो ऑप्शन यहाँ पर मिलेंगे, आधार नंबर और वर्चुअल आईडी। अगर आपके पास वर्चुअल आईडी है तो आप लोग वर्चुअल आईडी डाल सकते हैं, अगर वर्चुअल आईडी नहीं है तो आप लोग यहाँ पर अपना आधार नंबर डाल सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर आप लोगों को अपना आधार नंबर डाल देना है। और दोस्तों, आधार नंबर डालने के बाद नीचे आप लोगों को एक और ऑप्शन दिखेगा एंटर सिक्योरिटी कोड। जैसा कि आप लोग यहाँ पर देख रहे हो, आप लोगों को सेम सिक्योरिटी कोड यहाँ पर डाल देना है। और दोस्तों ध्यान रहे, अगर इसमें स्मॉल लेटर हैं तो आपको स्मॉल लेटर डालने हैं और अगर यहाँ पर कैपिटल लेटर हैं तो आप लोगों को कैपिटल लेटर ही डालने हैं।
कैप्चा फिल करने के बाद आप लोगों को सेंड ओटीपी वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। दोस्तों, जैसे ही आप लोग सेंड ओटीपी वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो आप लोगों के सामने एक और पेज आएगा। वहाँ पर आप लोगों को एक ऑप्शन दिखेगा एंटर ओटीपी। लेकिन अगर आप लोगों का आपका मोबाइल नंबर आपके आधार कार्ड से लिंक नहीं है तो आप लोगों के मोबाइल में कुछ इस प्रकार से शो होगा, Aadhaar number does not have mobile number. और अगर दोस्तों आप लोगों का मोबाइल नंबर आधार कार्ड से लिंक है तो नीचे आप लोगों को एक ऑप्शन दिखेगा एंटर ओटीपी वाला। वो ओटीपी आप लोगों को उस बॉक्स में डाल देना है। डालने के बाद एंटर ओटीपी कर देना है। जैसे ही आप लोग एंटर ओटीपी करेंगे तो आप लोगों का आधार कार्ड जिस भी बैंक अकाउंट से लिंक होगा वो बैंक अकाउंट आप लोगों को दिख जाएगा। उस बैंक अकाउंट का नाम वहाँ पर आ जाएगा, कौन सी बैंक में है, और उस बैंक अकाउंट के लास्ट के चार अक्षर आप लोगों को दिख जाएंगे। और साथ ही आप लोग ये भी पता कर सकते हो कि आप लोगों का मोबाइल नंबर भी वहाँ पर आ जाएगा और आप लोगों का बैंक अकाउंट में जिस भी डेट को आपका आधार कार्ड लिंक हुआ था वो डेट भी आप लोगों को वहाँ पर दिख जाएगी। तो फ्रेंड्स, ये थी आज की वीडियो। अगर अभी भी आपके मन में कोई भी कन्फ्यूजन है या फिर सवाल है तो आप लोग मुझे कमेंट करके पूछ सकते हो, मैं तुरंत उसका रिप्लाई देने की कोशिश करूंगा। और अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा फ्रेंड्स में शेयर करें ताकि उन लोगों को भी इसका लाभ मिल सके। और दोस्तों, मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। वीडियो देखने के लिए आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।